नमस्कार, आदाब। न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। आज हम बात करेंगे पश्चिम बंगाल पर। पश्चिम बंगाल में रविवार से हाईवोल्टेज ड्रामा जारी है। चिट फंड घोटाले में सीबीआई ने कोलकाता के पुलिस कमिश्नर के घर छापा मारा। पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया सीबीआई को। उसके बाद ममता बनर्जी धरने पर बैठ गई। सीबीआई ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है, जहां उन्हें मंगलवार की तारीख मिली है। संसद में आज इसको लेकर बहुत हंगामा रहा। इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं लेखक और राजनीतिक विश्लेषक पुरुषोत्तम अग्रवाल जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मेरा सवाल ये है कि आज सीबीआई की साख और ममता बनर्जी की राजनीति दोनों सवालों के घेरे में है। आप इस सबको किस तरह देखते हैं?
देखिए, बदकिस्मती से सीबीआई उन संस्थाओं में है जिसकी साख आज से नहीं बहुत पहले से संदिग्ध रही है, जिसकी साख पर सवाल उठाए गए हैं। वर्तमान प्रधानमंत्री जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब यही सीबीआई को कांग्रेस ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन कहा करते थे। सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को पिंजरे का तोता कहा था। असल में जब वो मोदी जी कांग्रेस ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन कहते थे या ये कहते थे कि सीबीआई का इस्तेमाल बदला लेने के लिए किया जाता है, तो कुछ लोगों ने उम्मीद की होगी, मैंने तो नहीं की थी, कुछ लोगों ने उम्मीद की होगी कि जब वो मोदी जी के कब्जे में चीज़ें आएंगी तो शायद हालत बदलेगी। अब हालत यह है कि सीबीआई की साख इस समय जितने निम्न स्तर पर है संभवतः कभी नहीं थी। इतिहास में अभूतपूर्व घटनाएं हो रही हैं। आप रात के दो बजे सीबीआई का ऑफिस गिरवा देते हैं, आप डायरेक्टर को हटा के एक्टिंग डायरेक्टर बैठा देते हैं, फिर आप लीडर ऑफ अपोजिशन के नोट ऑफ डिसेंट की परवाह किए बिना सीबीआई का नया डायरेक्टर नियुक्त कर देते हैं। फिर सीबीआई जिस तरह व्यवहार कर रही है, अब आप बात कर रहे हैं इस चिट फंड घोटाले की, जहाँ तक मुझे याद है अभियुक्तों में एक का नाम मुकुल रॉय भी है, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई है?
वो बीजेपी में शामिल हो गए।
मैं क्या कह सकता हूँ। <laughs> इसी तरह जहाँ तक मुझे याद है इसी घोटाले में कोई बिस्वाल भी हुआ करते हैं, वो कहाँ है?
जी
तो फिर क्या क्रेडिबिलिटी है, क्या साख है, क्या साख?
जी, यही मेरा सवाल था कि क्या वाकई मोदी सरकार भ्रष्टाचार से लड़ना चाहती है?
नहीं, मुझे तो नहीं, नहीं, ये तो देखिए, ये तो बिल्कुल मैं ये बात हरगिज नहीं मानता, क्योंकि अगर भ्रष्टाचार से लड़ने के प्रति आप गंभीर होते तो पहले तो वो एक लोकपाल नाम की कोई चीज़ हुआ करती थी जो बनने वाली थी, जिसके लिए सुना है कि वो तथाकथित दूसरे महात्मा गांधी फिर से भूख हड़ताल पर हैं और जो मीडिया पाँच साल पहले उन्हें आंखों पे लिए घूम रहा था उसको आज परवाह नहीं है कि वो जीवित हैं या मर रहे हैं।
जी जी जी, जिसके लिए फिर दोबारा बैठे हैं। जी, उसमें सुनवाई नहीं हो रही थी। जी
तो एक तो वो, दूसरे अगर भ्रष्टाचार के आरोपों को आप इतनी गंभीरता से लेते हैं और उन पर इतनी आप एक ट्रांसपेरेंसी रखना चाहते हैं तो राफेल पर जेपीसी मिटाने से आपको किसने रोका?
बेशक बेशक।
जेपीसी की मांग को आप राष्ट्रद्रोह के करीब क्यों पहुंचा देते हैं? तो मैं तो ये मानने को कतई तैयार नहीं हूं कि मोदी सरकार भ्रष्टाचार से लड़ने के प्रति गंभीर है। सीबीआई की साख बुरी तरह कंप्रोमाइज्ड है और सवाल मोदी सरकार या किसी और सरकार का नहीं है सरल जी, ये देश के लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक स्थिति है, क्योंकि लोकतंत्र संख्याओं का खेल नहीं होता, लोकतंत्र टीवी स्टूडियो में गलेबाजी का खेल नहीं होता, लोकतंत्र संस्थाओं और मर्यादाओं से चलता है।
जी।
जब आप संस्थाओं को एक एक करके ध्वस्त करते चले जाएं, मर्यादाओं को एक एक करके खत्म करते चले जाएं, तो लोकतंत्र केवल एक खोखल रह जाएगा, अंदर कुछ नहीं बचेगा।
जी तो लोकतंत्र बेशक।
मेरे लिए, मेरे लिए चिंता की बात यह है।
यही है लोकतंत्र, क्योंकि अगला चुनाव अब सामने है, हर कोई टाइमिंग का सवाल उठा रहा है। कह रहे हैं कि अभी पिछले दिनों जब यूपी में मायावती और अखिलेश का गठबंधन हो रहा था तो वहाँ खनन घोटाला और ये सब चीज़ें वहाँ छापेमारी शुरू हो गई।
भाई वो लखनऊ में जो मायावती जी के कार्यकाल में अंबेडकर पार्क बना था या दलित प्रेरणा स्थल बना था, उसमें हाथियों को लेकर के उस पार्क को बने कितने साल हो चुके।
जी जी जी।
एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को एकाएक अब याद आ रही है कि उन हाथियों की खरीद में घोटाला हुआ है।
एक है। जी।
इसी तरह ये जो मामला है सीबीआई के पास तो ये मामला पिछले पांच बरस से है,
जी जी जी। तो
अभी इनको कलकत्ते के। अच्छा, दूसरी एक चीज और समझने की है सरल जी, आप पुलिस कमिश्नर के घर पहुंच जाते हैं बिना किसी वारंट के, आप उनको उठा लाने के लिए या पूछताछ करने के लिए, आप जरा ये सोचिए कि आप क्या संदेश आम आदमी को दे रहे हैं।
बिना किसी
जब पुलिस कमिश्नर के साथ आप ऐसा व्यवहार कर सकते हैं तो मेरी और आपकी क्या हैसियत है?
जी
यानी आपको तो दिल्ली पुलिस रात के दो बजे उठा ले जाएगी और पूछने पर आपकी बीवी से कह देगी हमें नहीं पता कहाँ है। ये बहुत खतरनाक संकेत है, लोगों को समझना चाहिए।
आह, तो इसके राजनीति का दूसरा पहलू एक ममता का पहलू बनता है। तो ममता भी जिस तरह इस मामले को तूल दे रही हैं, जो धरना दे रही हैं, उसे आप किस तरह देखते हैं और समझ पाएंगे, समझा पाएंगे?
नहीं देखिए, ममता ममता बनर्जी की राजनीति शुरू से ही इस तरह की रही है। Let us be very clear about it. और मैं ममता बनर्जी की राजनीति के इस पहलू को कतई एंडोर्स नहीं करता। लेकिन आप मुझे एक चीज़ बताइए कि आप इस तरह की शुरुआत क्यों कर रहे हैं? कॉम्पिटेंट जो सवाल हैं, जो मेरा ख्याल है आज लोकसभा में उठाए गए होंगे, उठाए जाने चाहिए। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से अप्रूवल लिया गया था कमिश्नर के खिलाफ एक्शन लेने के पहले। Director general of police West Bengal को सूचित किया गया था कि हम ऐसा एक्शन लेने जा रहे हैं या लेना चाहते हैं। आप गोपनीयता की बात करते हैं, क्या डीजीपी भी आपकी गोपनीयता की रक्षा नहीं करेंगे, ऐसा आपको लगता था? आपने कोर्ट को पहले से इन्फॉर्म किया था कि हम ऐसा एक्शन लेने जा रहे हैं, हम सीधे पुलिस कमिश्नर को अरेस्ट करने जा रहे हैं। ममता बनर्जी जो कर रही हैं वो ठीक नहीं है।
ममता बनर्जी ने इसको जिस तरह एक नाक का सवाल बना दिया, लेकिन मैं उनकी बेचैनी समझ सकता हूँ, उससे मैं एक हद तक रिलेट कर सकता हूँ, क्योंकि अगर इसी तरह सीबीआई चलती रही और इसी तरह केंद्र सरकार चलती रही तो फिर तो जो फेडरल स्ट्रक्चर की बात है, जिसकी चिंता narendra modi बहुत करते थे जब मुख्यमंत्री थे, वो फेडरल स्ट्रक्चर तो आप खत्म कर देंगे, यानी फिर तो सीबीआई या सेंट्रल पुलिस फोर्सेस कहीं भी कुछ भी कर सकती हैं।
जी ये तो है। तो जो मैं मैं जहां आपको जोड़ना चाह रहा था दरअसल जो ममता की राजनीति की मैं बात कर रहा हूँ कि बंगाल में ममता ने भी खुद अपना विपक्ष को बदल दिया। जो उनका मुख्य विपक्ष था वाम, उन्होंने उनके मुकाबले बीजेपी को चुना मुकाबले के लिए और उसे बढ़ावा दिया। कुछ ऐसा इस तरह का लगता है। आप देखिए अभी रविवार को ही ब्रिगेड मैदान में बहुत बड़ी रैली हुई वामपंथियों की, और उस रैली का कहीं कोई मुख्यधारा के मीडिया में कोई जिक्र नहीं, वो खबर दब गई बिल्कुल।
बिल्कुल हुई।
तो ये क्या, ये भी ममता की भी क्या रणनीति है कि वो बंगाल में बीजेपी को अपने तौर पे बढ़ावा दे रही है?
देखिए, ममता भी एसेंशियली अथॉरिटेरियन टेम्परामेंट की महिला है, मैं बहुत सीधी सी बात कहूँ, और इसलिए वो जाहिर है कि बंगाल में आबाद राज चाहती है, नंबर नंबर दो। तीसरी बात ये कि ये सीपीएम की बहुत बड़ी रैली हुई, आप सही कह रहे हैं, लेकिन सीपीएम की समस्या ये है कि लगातार तीस साल बंगाल में राज करने के बाद उसमें भी वो सारी बुराइयां आ गईं जो इतने लंबे राज करने के बाद किसी पार्टी में आ सकती है। और ममता के लिए इस समय सचमुच उन्होंने बना नहीं दिया है। विभिन्न कारणों से भाजपा का जो तेजी से विस्तार हुआ है पूर्व में और उत्तर पूर्व में, उसके चलते एक राजनीतिक के तौर पर, एक पॉलिटिशियन के तौर पर मुझे लगता है कि बहुत स्वाभाविक है कि ममता अपनी प्राथमिक चुनौती बीजेपी को मान रही है और एक तरह से वो दूरदर्शिता का परिचय दे रही है, क्योंकि सीपीएम तो है बंगाल में, कांग्रेस भी थोड़ी बहुत है। ममता बनर्जी एक दूरदर्शी राजनेता की तरह क्यों एक ऐसी पार्टी को बंगाल में पनपने देंगी जिसकी नेशनल प्रेजेंस है और जो उनके लिए आगे चल के घातक हो सकती है। सवाल ये है कि आप यानी केंद्र की सरकार और भारतीय जनता पार्टी के जो भी सोचने वाले लोग हैं, आपने ममता बनर्जी को एक अद्भुत अपॉर्चुनिटी दे दी जिसमें वो फेडरलिज्म की पैरोकार बन गई हैं, जिसमें उनके साथ सारे विपक्ष को आना पड़ेगा, चाहे आप उनको बहुत पसंद करते हो ना करते हो। सीपीएम भी आज की तारीख में ममता बनर्जी की आलोचना कम करेगी, narendra modi की अधिक करेगी। तो ममता को एक व्यापक स्वीकृति का, व्यापक स्वीकृति पाने की कोशिश करने का मौका आपने तो थाल में सजा के दिया
तो पूरा विपक्ष जिस तरह उसके उनके इर्द गिर्द घूम रहा है और वो एक फेस बन गई है, चेहरा बन गई है।
होगा, स्वाभाविक है, होगा, होगा। और, और ममता में एक नाटकीयता तो है ही। दूसरा कोई मुख्यमंत्री शायद ऐसा ना करता, वो चिट्ठी लिखता, कोर्ट में जाता, जो पारंपरिक तरीके हैं। देखिए, मैं एक चीज़ आपको बताऊं, narendra modi, mamata banerjee और अरविंद केजरीवाल तीनों में एक चीज़ समान है, और वो ये है कि ये लोकतंत्र के पारंपरिक तरीकों की और मर्यादाओं की परवाह नहीं करते।
तीनों की राजनीति जो भी हो अलग अलग, लेकिन तीनों का टेम्परामेंट एक सा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री रहते हुए अरविंद केजरीवाल धरने पर बैठ गए थे।
नहीं, धरना प्रदर्शन ये तो चलिए लोकतंत्र में है, पर नहीं, ये अगर आ, जी जी जी।
narendra modi भी, और नरेंद्र नहीं, मुख्यमंत्री रहते हुए धरना नहीं दे सकते आप, माफ कीजिएगा, आप मुख्यमंत्री रहते हुए धरना नहीं दे सकते, क्योंकि इसका अगला कदम यह है कि प्रधानमंत्री से मैं कोई सवाल करूं और वो धरने पर बैठ जाए, ऐसा नहीं होता।
वही मैं पूछना चाह रहा था कि ये आगे जाके देश के लिए कितना नुकसानदायक है।
वही मैं कह रहा हूं आपसे कि narendra modi धरने पर बैठ चुके हैं जब मुख्यमंत्री थे, ममता बैन अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं, धरने पर बैठ चुके हैं, तो mamata banerjee तो असल में narendra modi के चरण चिन्हों पर चल रही हैं। देश की केंद्रीय सरकार को यह ध्यान रखना पड़ेगा और उस शासक पार्टी को ध्यान रखना पड़ेगा कि सीबीआई की क्रेडिबिलिटी बने, मर्यादाओं का, प्रोसीजर्स का सम्मान हो, फिर सीबीआई अपना काम करे, कौन रोक सकता है।
तो शुक्रिया बहुत बहुत पुरुषोत्तम जी।
धन्यवाद।
तो साथियों, आपने सुना, पुरुषोत्तम जी ने बताया कि सवाल जो है देश का है, देश के लिए बड़ा नुकसानदेह हो सकता है इस तरह की कार्रवाइयाँ, इस तरह की जो जिस तरह के कदम उठाए जा रहे हैं। सवाल ममता का या सीबीआई का या मोदी का नहीं है, सवाल है देश का है।
नहीं, सवाल देश का है, लोकतंत्र का है, लोकतंत्र की मर्यादाओं और संस्थाओं का है।
आ, लेकिन अभी बंगाल का ये जो हाईवोल्टेज ड्रामा है ये अभी जारी रहेगा। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।